आज हम बात करेंगे गेट 2023 के जो फॉर्म फिल किया जा रहा है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात है कि इस बार जो एग्ज़ाम जो कंडक्ट करा रही है वो हमारा करा रही है आईआईटी कानपुर करा रही है, ठीक है। और इसकी जो हम कुछ एग्ज़ाम इस फार्म से रिलेटेड कुछ हाइलाइट्स जो लिखा हुआ है, ठीक है। पहला पॉइंट पर लिखा है डेट ऑफ एग्जामिनेशन देखेंगे तो चार और चार और पाँच और ग्यारह और बारह को होगा, कब मतलब फरवरी में होगा, ठीक है। और ये जो एग्ज़ाम होता है हमारा कंप्यूटर बेस्ड होगा और टोटल सब्जेक्ट जो है इस एग्ज़ाम से रिलेटेड हमारा ट्वेंटी नाइन है। मतलब अगर चौबीस ट्वेंटी नाइन ब्रांच से अगर बीटेक किया हुआ या फिर बीएससी एमएससी जैसा क्वालिफिकेशन उस सबसे किया हुआ है तो इसको एलिजिबल है, वो यहाँ पर भर सकता है, ठीक है। और यहाँ पर जो क्वेश्चन आता है पेपर का जो क्वेश्चन देता है वो हमारा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देते हैं और कुछ क्वेश्चन हमारा होता है मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन देते हैं और कुछ हमारा आंसर टाइप क्वेश्चन होता है, मतलब fill in the blanks type का होता है, आंसर निकालिए और वहाँ पर हम लोग फिल कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये भी लिखा हुआ है कि candidate is allow for one hour maximum two paper only, ठीक है। मतलब एक कैंडिडेट जो है हमारा एक या फिर दो पेपर में अपना वो अलाउ भर सकता है फॉर्म, ठीक है। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करेंगे तो मिनिमम हमारा जो है अगर कोई कोई स्टूडेंट हमारा थर्ड ईयर में है, बीटेक कर रहा है या फिर पास आउट हो चुका है तो वो भी ये क्या करना है, वो इस फॉर्म को फिल कर सकता है, ठीक है। और इसकी सबसे इम्पोर्टेंट एक बात और है कि यहाँ पर नो एज लिमिट है, कोई यहाँ पर एज लिमिट नहीं है, मिनिमम या फिर मैक्सिमम कोई यहाँ पर एज लिमिट नहीं है। और इस फार्म को फिल करने के लिए हमको क्या करना होगा, I I T GATE I I T I I T K dot A C dot in पर लॉगिन करना होगा, ठीक है। सिंपल से अगर गेट गूगल में आप गेट 2023 भी डाल देंगे तो हमको मिल जाएगा, ठीक है। और ये जो गेट स्कोर जो होता है हमारा तीन साल के लिए वैलिड होता है, ठीक है। अगर इसका हम कुछ डेट की बात करेंगे तो ऑनलाइन जो एप्लीकेशन हमारा जो भरा है तीस अगस्त से भरा जा रहा है और इसका जो क्लोजिंग डेट है लास्ट जो हमारा तीस सितंबर है, ठीक है। मतलब कि हमारा लगभग एक मंथ का टाइम मिल रहा है, ठीक है। और ये हमारा जो है और उसके बाद से तीस अगस्त के बाद, सॉरी तीस सितंबर के बाद से अगर आप जो है इसमें फार्म को फिलअप कर रहे हैं तो फिर एक्स्ट्रा पैसा देना होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ ना एक्सटेंडेड डेट फॉर ऑनलाइन, ठीक है, लेट फी तो वो पाँच सौ रुपया होता है, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है। उसके बाद से और भी अगर एग्ज़ाम डेट में कुछ चेंज या फिर सिटी चेंज या फिर पेपर में कुछ और भी एडिशनल चेंज है तो उसके लिए यहाँ पर ग्यारह नवंबर पर डेट दे रहा है, ठीक है। और एडमिट कार्ड का जो यहाँ पर डाउनलोड कब हमको हमारे पास आ जाएगा, तीन जनवरी को आ जाएगा। एग्ज़ाम हमारा जो होगा दो पाली में होता है, सुबह मॉर्निंग होता है और एक हमारा आफ्टरनून वाला होता है। पहला पाली हमारा जो होता है साढ़े नौ से साढ़े बारह के बीच में और दूसरा ढाई से साढ़े पाँच बजे के बीच में होता है। यहाँ पर पहले ही से निर्धारित कर दिया गया है कि एग्ज़ाम हमारा कब होगा, पाँच, चार, पाँच और ग्यारह और बारह को होगा, ठीक है। और रिजल्ट हमारा जो कब आ जाएगा, सोलह मार्च को आ जाएगा, ठीक है। और इस फॉर्म को फिल करने के लिए फीमेल कैंडिडेट है, ठीक है, किसी भी कास्ट, जनरल ओबीसी कोई भी हो, ठीक है, फीमेल है तो उसका हमारा क्या है, साढ़े आठ सौ रुपये फीस है। अगर लेट करके फीस वो कर रही है, जैसे एक्सटेंडेड पीरियड में एक अक्टूबर से सात अक्टूबर तक कर रही है तो पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, मतलब उसका हो जाएगा तेरह सौ पचास हो जाएगा। वैसे ही अगर एस सी एस टी की बात करेंगे तो साढ़े आठ सौ रुपया है, लेकिन अगर वो एक्सटेंडेड पीरियड में भर रहे हैं तो फिर तेरह सौ पचास हो जाएगा। और, और ऑल जनरल और ओ बी सी के लिए हमारा सत्रह सौ और हमारा एक्सटेंडेड रेट में भरेंगे तो बाईस सौ हो जाएगा, ठीक है। और ऑनलाइन जो हमारा एप्लीकेशन का जो प्रोसेस है, हम सबसे पहले लॉगिन करेंगे gate I I T K dot A C dot in पे। उसके बाद से अपना एग्जामिनेशन चूज करेंगे, ठीक है, मतलब किस डिसिप्लिन में हमको भरना, सिविल, मैकेनिकल या फिर आप जिस ब्रांच के वहाँ पर फिल करेंगे। उसके अलावा आपको फ़ोटो, सिग्नेचर और जो आपका एस सी कैटेगरी है या फिर हैंडीकैप है, जिस जो भी आपका सर्टिफिकेट है वो अप्लीकेबल है, वो सब हमको उसमें अपलोड करना होगा। उसके बाद से लास्ट में हमारा क्या होता है, पेमेंट हमारा करना होता है। पेमेंट हमारा ओनली डिजिटल पेमेंट होगा, ठीक है, चालान वगैरह इस या इस तरह की चीज़ें कुछ नहीं होगा। उसके बाद से आप अपना क्या होगा, इस एप्लीकेशन प्रिंट आउट करके अपने पास रखेंगे, सेंड भी नहीं करना है, ठीक है। तो ये हमारा पूरा प्रोसेस है। लेकिन आप जब ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करेंगे इसके लिए तो प्रयास करना है कि मोबाइल से फिल ना करें, ठीक है, हमेशा लैपटॉप से ही फॉर्म फिल करें, ठीक है। यहाँ पर कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट दी गई है कि फोटोग्राफ कैसा होना चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें बात रख जो है यहाँ पर रेट देखिए यहाँ पर लिखा है मैक्सिमम साइज जो फोटोग्राफ की होना चाहिए चार सौ अस्सी इंटू छः सौ चालीस पिक्सल का और मिनिमम हमारा दो सौ चालीस इंटू तीन सौ बीस पिक्सल का होना चाहिए। और के बी में बात करें तो मिनिमम बीस के बी का और मैक्सिमम दो दो सौ के बी का होना चाहिए। यहाँ पर सैंपल देखिए किस तरह से, किस तरह से सैंपल हमारा होना चाहिए इसका वहाँ पर भर जब आप अपलोड करेंगे तो ऐसा नहीं कि चश्मा लगा के रखें या फिर धुंधला हो, लाइट हो, ब्लर हो, तो इस तरह की चीज़ें अगर हो तो वहाँ से बचना है हमको, ठीक है। वैसे सिग्नेचर के लिए भी दिया हुआ है यहाँ पर कि कैसे सैंपल सैंपल है हमारा, ठीक है। मिनिमम हमारा पाँच के बी का होना चाहिए और मैक्सिमम दो सौ के बी का हमारा क्या होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए। सिग्नेचर भी हमारा क्या ओनली जे पी जी या फिर जे पी जी ई में होना चाहिए, ठीक है। और इसका जो साइज़ की मैक्सिमम साइज़ की बात करेंगे तो एक सौ साठ इंटू पाँच सौ साठ पिक्सल और मिनिमम हमारा अस्सी इंटू दो सौ अस्सी पिक्सल का होना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ हमारा सिग्नेचर और हमारा फोटोग्राफ से होते हैं। जनरली गेट वगैरह में जो होता है फ़ोटो डॉक्यूमेंट अपलोड करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो आप पहले प्रॉपर साइज़ का रख लें, जो जितनी साइज़ का मांगा है उसके बाद से आप अपना फिल करें, ठीक है। उसके बाद से हमारा यहाँ पर जो है एग्जामिनेशन का जो हमारा सेंटर जो डिसाइड किया गया है वो जोन वाइज डिसाइड किया गया है। जैसे पहला हमारा zone one Bangalore I I C Bangalore हो गया, दूसरा आई I T Bombay. वैसे जिस जोन में आप आएंगे उस जोन का यहाँ पर ऑलरेडी सबका लिखा हुआ है। जैसे अगर यूपी की हम बात करेंगे तो हमारा क्या है आई I T Kanpur, और यहाँ पर देखेंगे मध्य प्रदेश के कुछ ज़िले हैं और उत्तर प्रदेश के कुछ ज़िले हैं, ठीक है। वो जहाँ पर हमारा बारह, जो कि यूपी की बात करेंगे तो बारह ज़िले जो है हमारा वहाँ पर गेट का जो है एग्ज़ाम कंडक्ट होगा, ठीक है। वैसे अगर पैटर्न करें की बात करेंगे एग्जामिनेशन पैटर्न के, तो टोटल हमारा क्या है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, तीन आवर का होगा। टोटल इसमें कितने सब्जेक्ट, मतलब उनतीस सब्जेक्ट, सब्जेक्ट मतलब कि हम उनतीस ब्रांच इसमें अप्लीकेबल है, ठीक है। और इसका सेक्शन हमारा दो पार्ट में होगा, एक हमारा जनरल एप्टीट्यूड, दूसरा हमारा जो कैंडिडेट जिसको सेलेक्ट किया जाता है डिसिप्लिन वो उसका हो जाएगा। टाइप ऑफ क्वेश्चन मैंने बात किया था मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, और दूसरा हमारा है मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन, तीसरा हमारा न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन होता है, ठीक है। टोटल क्वेश्चन जो हमारे आते हैं पैंसठ क्वेश्चन आते हैं, दस क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड का, पंद्रह हमारा सब्जेक्टिव होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है किस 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 ब्रांच के लिए कोड दिया हुआ है, यहाँ पर उतने उतने पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर मार्किंग की बात करें तो क्वेश्चन हमारा एक मार्क का होगा और हमारा दो मार्क का होगा। निगेटिव मार्किंग की बात करेंगे तो हमारा मल्टीपल जो क्वेश्चन है उसी में ही निगेटिव मार्किंग है बस, ठीक है। मतलब एक नंबर का जो क्वेश्चन है <clears throat> उसमें निगेटिव मार्किंग हमारा वन थर्ड का है और दो मार्क का जो क्वेश्चन उसमें टू थर्ड का है। लेकिन अगर वही हमारा मल्टीपल मल्टीपल सेलेक्ट अगर क्वेश्चन है तो उसमें हमारा नो निगेटिव मार्किंग है और हमारा न्यूमेरिकल टाइप आंसर है, मतलब टाइप करने वाला जो होता है फिल इन द ब्लैंक वाला, तो उसमें हमारा कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो इस तरह का जब क्वेश्चन है तो अगर कुछ आपका वैल्यू आ रहा है तो उसको ज़रूर से उसको फिल कर दीजिएगा, ठीक है। अगर अगर पेपर की कोड की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, जैसे ए ई लिखा है, ए जी लिखा हुआ है, उसी में देखेंगे एम ई मतलब मैकेनिकल, सी ई केमिकल। तो यहाँ पर क्वेश्चन का ऑलरेडी बाइफरकेट करके यहाँ पर लिख दिया गया है कि कितना कितना क्वेश्चन आएगा। तो जनरल एप्टीट्यूड पंद्रह का, सब्जेक्ट हमारा पचासी का नंबर का, तो टोटल हमारा ये क्या हंड्रेड नंबर का आता है। अगर बात हम लास्ट में करेंगे कि हम अगर हम गेट क्वालिफाई कर जाते हैं तो हम इससे हमको क्या फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो पहले बात यहाँ पर देखेंगे use of GATE score for employment, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट हमको नौकरी मिल सकती है इसके लिए, ठीक है। जितने भी हमारे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जितने भी हमारे हैं गेट स्कोर से ही वो लोग शॉर्ट लिस्ट करते हैं। उसके बाद से फिर हमारा क्या होता है ग्रुप डिस्कशन, उसके बाद इंटरव्यू और फिर फाइनल हमारा सिलेक्शन होता है। जितने भी हमारे जैसे भेल हो गया, बी एस एन एल हो गया, सी I L हो गया, या फिर सी आर I S हो गया, ठीक है। जितने भी आप कंपनियां पी एस यू के अंदर आती हैं सब हमारे क्या गेट स्कोर से ही लेते हैं, ठीक है।
और कुछ अभी तो स्टेट वगैरह में जो भी कुछ वैकेंसी जो आ रही है डायरेक्ट हमारा गेट स्कोर से ही हो जाता है। ये तो हमारा एम्प्लॉयमेंट की बात होगी। साथ में हमारा गेट स्कोर अगर अच्छा होता है तो हम एम टेक कर सकते हैं या फिर हायर एजुकेशन जैसे पीएचडी होता है वहाँ पर भी हमारा ये वैलिड होता है। साथ में अगर जॉब की जब बात करेंगे तो वहाँ पर भी इंटरव्यू जो होता है तो उसमें जब ये एकेडमिक प्रोफाइल देता है तो उसमें गेट वगैरह का भी लिखा रहता है। तो अगर गेट अगर क्वालिफाई रहते हैं तो उसका भी पाँच नंबर एक्स्ट्रा हमको मिलता है, ठीक है। तो ये कुछ जनरल डिस्कशन था गेट के बारे में, जो एप्लीकेशन हमको फिल करना है। हमेशा प्रयास करना है कि लास्ट डेट का इंतज़ार नहीं करते हैं, पहले ही फिल करके अपना जो भी है डिटेल कंप्लीट कर लें, जिससे कि हमको बाद में परेशानी का सामना ना करना पड़े, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग जल्द से जल्द फॉर्म फिल कर लेंगे और अगर कोई क्वेरी है तो आप इसका पूरा ऑफिशियल जो ब्राउचर है नोटिफिकेशन वहाँ से आप एक बार देख सकते हैं। Okay, thank you.